आज टीवी चैनलों के माध्यम से श्री राहूल गांधी जी जो मनिपूर गए हुए हैं उनके खबरों को हम देख पा रहे हैं बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि राहूल गांधी जिस जिद के साथ मनिपूर गए हैं वो जिद उचित नहीं है जागरुक होके जाना चाहिए था जिद और स्टबर्नेस जब सिचुएशन इस प्रकार की हो तो हृदय में सेंसिटिविटी होनी चाहिए जागरुकता होना चाहिए जिद और स्टबर्नेस नहीं होनी चाहिए स्वभाविक रूप से राहूल गांधी मनिपूर जाना चाहते थे गए मनिपूर किसी ने रोका भी नहीं उन्हें मगर मनिपूर की जो एड्मिनिस्ट्रेशन है उन्होंने एक रिक्वेस्ट किया किया की विगत दो-तीन दिन से जबसे राहूल गांधी जी का मनिपूर आने का खबर मनिपूर के लोकल निउस चैनल्स में चल रहे हैं अकबारों में छप रहे हैं राहूल गांधी जी के विजिट को लेकर काफी प्रोटेस्ट मनिपूर में हो रहे हैं राहूल गांधी जी और जो कॉंग्रेस पार्टी है मनिपूर में कई लिगसी इशूज है आज जो परिस्थिती हम मनिपूर में देख रहे हैं इन कुछ legacy issues के कारण है जिसमें Congress Party का एक बहुत बड़ा हाथ है I don't want to visit those issues because of the sensitivity attached to them मैं भी उनका यहां उदाहरन रखना नहीं चाहता हूं क्योंकि यह विशय बहुत गंभीर है sensitive है और हमें समझना होगा कि एक एक शब्द जो हम कहते हैं वो effect डालता है मनिपूर के situation पर तो स्वभाविक रूप से राहूल गांधी जी के जाने से पहले आप सबने कल टीवी में देखा होगा कि वहां की जो student union है all money poor student union उन्होंने press conference करके राहूल गांधी जी के विजिट को boycott करने की मांग भी की थी और क्यों boycott किया था वो legacy issues को enumerate किया था इन student unions ने कई civil society organizations जिसको CSOs कहते हैं CSOs ने भी अवहान किया था कि राहूल गांधी जी इन परिस्थिती में मनीपूर ना आए और यहां चिंगारी भड़काने का काम ना करे मगर फिर भी राहूल गांधी जी नहीं माने मेरा पाई भी अर्थात हमारी वहां जो महिलाएं हैं जो माताएं हैं मनीपूर में उनके कई संगठनों ने भी राहुल गांधी जी के खिलाफ उनके विजिट के खिलाफ आवाज बुलंद किया था इन सब को ध्यान में रखते हुए जब राहुल गांधी जी आज सुबेह लगभग 11 बजे के आसपास इमफाल में उत्रे हवाई अड़े पर और उससे पहले भी कम्यून डिकेशन के माध्यम से राहुल गांधी जी को और उनके दफ्तर को काहा गया एक रिक्वेश्ट किया गया सरकार ने उनसे रिक्वेश्ट किया कि राहुल जी आप चुडाचानदपूर जाना चाहते हैं रिलीफ कैम्प विजिट करना चाहते हैं कोई बात नहीं आपका अधिकार है बिलकुल जाएए कोई आपको रोकेगा नहीं मगर सडकों पे कुछ लोग प्रोटेस्ट करके आपके खिलाफ नारे बाजी करने के लिए उतारू हैं हम चाहते हैं कि आपकी सुरक्षा के लिए और दौरे पर गए थे मनिपूर में तो उन्होंने वहाँ जायजा लेने के पस्चात एक हेलिकॉप्टर सर्विस तीन स्थानों पर चालू किया था चुडा चानपूर जाने और आने के लिए और कांगपोपी जिला जाने और आने के लिए मानिय अमिजी के निर्देश अनुस लगते हैं तो एड्मिनिस्टेशन ने राहुल गांदी जी से रिक्वेस्ट किया आप एक परचा कटाईए और प्लीज यू टेक लिकॉप्टर तो चुडा चानपूर इससे सडक रूट जो है उस सडक रूट पे किसी प्रकार की वहाँ पर गरबड़ी होनी की आशंका है लोग बाहर निकलने के लिए जो इच्छुक है आपको प्रोटेस्ट करने के खिलाफ वो नहीं होगा और यहाँ वील मेंटेन काम मगर राहुल गांधी मानते नहीं है उनको मुहब्बत का दुकान खोलने की जल्दी है जटापट किसी से बिना मशुरा किये जिद करते वो निकल गए और वही हुआ जिसका अंदेशा था अभी मैं देख रहा था टेलिविजन चैनल पे लोग सडकों पर उतर करके राहुल गांधी गो बैक राहुल गांधी गो बैक अपने हाथों में प्लैकार लिये हुए राहुल गांधी जी के खिलाफ नारे लगा रहे हैं उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर इतनी गलतियां कॉंग्रेस ने पहले क्यूं की हुई थी कि आज वो सॉल्व नहीं हो पाए हैं आज तक और अब राहुल जी के काफिले को विश्नुपूर में एक स्थान है विश्नुपूर विश्नुपूर में जब वहां बहुत प्रोटेस्ट हुआ राहुल जी के खिलाफ तो वहां रोकना पड़ा और राहुल जी खुद वहां से अब यूटर्न लेके वापस आ रहे हैं यही अगर राहुल जी सुबह करते एड्मिनिस्ट्रेशन की बात मानते हेलिकॉप्टर से चुड़ाचानपूर जाते तो आज म आज पूर्न इंफाल में बना है यह मनिपूर में नहीं होता मुझे लगता है कि राहुल जी की यह behavior it was highly irresponsible i always say राहुल and responsibility never traveled together he has again proved the same today he should have been more responsible more sensitive towards the issue of मनिपूर जून 13 से तेरह जून से अब तक शांती थी किसी प्रकार की कोई बड़ी घटना दुर घटना और किसी की जान नहीं गई थी और मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है आज सुबह एक विक्ती के जान के जाने की खबर है दुखद खबर है और हाथ जोड़ के कहना चाहते हैं अब गोली नहीं चल रही है लोग एक दूसरे को नहीं मार रहे हैं वैसे में राजनीती के माध्यम से अगर माहूल को बिगाडने की कोशिश की जाती है तो ये उचित नहीं है मुझे इतना ही कहना था और मुझे लगता है चूंकि ये बाइट है और एक बहुत सेंसिटिव विशह पे मैंने अपने विशह को रखा है हम सब इसको समझेंगे एक एक शब्द जो हम कहते हैं it has some effect in Manipur so we all would be responsible we all would be responsible citizens of this country ये अपील मेरे हर कॉंग्रेसी और हर opposition डीडर से है thank you so much चत्रबतीन साविचान घंजे